अच्छा ये बता कि तेरा आ, शेयर मार्केट में तेरह लाख रुपए का लॉस क्यों हुआ था? किन किन वजह से तेरह लाख रुपए का लॉस हो गया था?
हाँ एक्चुअली वो लॉस नहीं था, वो एक तरीके से प्रॉफिट में से ही गया हुआ पैसों का हिस्सा था। हुआ क्या था, आज से डेढ़ साल पहले की बात है, तो मैं उस टाइम पे फ्यूचर में काफ़ी ज़्यादा ट्रेडिंग किया करता था। उस टाइम पे मेरे को नॉलेज थी लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं थी, सिंपल नॉलेज थी। मेरे को इतनी नॉलेज थी कि मेरे को कैश ट्रेडिंग में तो मैं काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट कर, कर रहा था, लेकिन मैंने सोचा मैं कैश ट्रेडिंग में जैसे मैं डिलीवरी लेता हूँ उसमें फिर मेरे को प्रॉफिट हो जाता है, तो मैंने सोचा था कि अब मैं फ्यूचर में स्टार्ट कर देता हूँ। तो फ्यूचर में जैसे मैंने शुरू करा तो मेरे को धीरे धीरे उसमें प्रॉफिट होना शुरू हुआ। तो धीरे धीरे प्रॉफिट होना शुरू हुआ, जैसे पचास हज़ार का हुआ, एक लाख रुपए का हुआ, फिर दो लाख रुपए का हुआ, फिर मैं अपनी और ज़्यादा पोजीशन बढ़ाता गया बढ़ाता गया, तो मेरे को और ज़्यादा प्रॉफिट होता गया। तो एक टाइम पे फिर हुआ क्या था कि ऐसे कर करके मैंने आठ से नौ महीने में कम से कम बारह से पंद्रह लाख रुपए का प्रॉफिट उसमें कर लिया था फ्यूचर में ट्रेड कर करके। लेकिन उसमें प्रॉब्लम ये हुई थी कि मैं सिर्फ लॉन्ग ही ट्रेड करता था, यानी बाय फ्यूचर के बाय कॉन्ट्रैक्ट करके छोड़ दिया करता था, यानी फ्यूचर के कॉन्ट्रैक्ट को सिर्फ बाय करता था। लेकिन मेरे को करना क्या था, बाय के साथ साथ उसमें सेलिंग भी करनी थी। जैसे कुछ पोजीशन मैं बाय की बना रहा हूँ तो कुछ पोजीशन मेरे को सेलिंग की बनानी थी। उससे क्या होता, एक प्रकार से हैजिंग हो जाती। तो उसमें ऐसा मैं सिर्फ बाय करके रखता था तो मार्केट अब वो हमेशा तो बढ़ती रहेगी नहीं, बढ़ने के बाद गिरेगी भी। तो उस टाइम पे मेरे को नॉलेज काफ़ी कम हुआ करती थी। तो ऐसे ही कर करके बारह से पंद्रह लाख का मेरे को प्रॉफिट हो गया था और मैंने सोचा था कि ऐसे ही ये प्रॉफिट होता रहेगा। तो कुछ टाइम बाद जब मार्केट में गिरावट शुरू हुई तो मैंने अपनी पोजीशन काटी नहीं और ना ही हैच करा, जिस वजह से मेरा जो पंद्रह लाख का प्रॉफिट है वो घट घट के सिर्फ दो लाख रुपए का रह गया था। एक तरीके से मेरे, मेरा जो तेरह लाख रुपए का प्रॉफिट है वो खत्म हो गया था। तो एक प्रकार से अगर हम अपने प्रॉफिट को बचा नहीं पा रहे तो उसको हम लॉस में ही गिनती करेंगे। तो इस प्रकार से मेरा तेरह लाख रुपए का एक तरीके से प्रॉफिट का हिस्सा चला गया, जो कि जिसको मैं समझता हूँ लॉस। तो इस प्रकार से मेरा तेरह लाख का लॉस हो गया। तो जो मैंने गलती करी, जो मैंने सीखा, मैंने ये सीखा कि जब भी हमें कोई बड़ा प्रॉफिट हो जाए बाय पोजीशन में बाय करके, और उसके बाद हमें समझ में नहीं आया कि हमें क्या करना, हमें बुक कर लेना चाहिए, क्या करना चाहिए, तो हमें क्या करना चाहिए, उसको हैच कर देना चाहिए। यानी कि जितने रुपए की हमने पोजीशन बाय कर रखी है उसके अगेंस्ट में उतने रुपए की पोजीशन, पोजीशन को हमें सेल भी कर देना चाहिए। उससे होगा क्या, जब मार्केट गिरेगी तो जब हम जहाँ पे हमारा बाय करके प्रॉफिट हो रहा है वहाँ पे हमारा प्रॉफिट कम होने लगेगा, और जहाँ पे हमने सेल कर रखा वहाँ पे प्रॉफिट शुरू हो जाएगा। उससे क्या होगा, हमें ना लॉस होगा ना प्रॉफिट होगा। एक तरीके से हमारा जो प्रॉफिट है वो प्रोटेक्ट हो जाएगा, वो प्रॉफिट जो है वो हमारा बच जाएगा। प्रॉफिट बचने की वजह से फिर हमें लॉस नहीं होगा और हमारी जो मेहनत है उसका भी हमें रिजल्ट मिल जाएगा। इससे हुआ क्या, इससे मेरा लॉस तो कुछ हुआ नहीं, बट ये है कि मेरी जो मेहनत थी वो बेकार हो गई और टाइम भी उसमें लगा। आठ से नौ महीने का जो टाइम का लॉस है वो हुआ और मेरी मेहनत का भी लॉस हुआ। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, शेयर मार्केट में तो होता रहता है ये सब। अगर ये सब होगा नहीं तो हम मार्केट को सीखेंगे कैसे? अगर ये मेरे साथ होता नहीं तो मैं सीखता कैसे कि हमें प्रॉफिट को प्रोटेक्ट करने के लिए हेज भी करना जरूरी है, जब हमें कुछ समझ में नहीं आए। तो अगर ऐसा नहीं होता तो आज जैसे तेरह लाख का प्रॉफिट गया तो इन फ्यूचर हो सकता था इससे भी बड़ा, या तो मेरा जो खुद का पैसा उसमें से मेरे को लॉस हो जाता। तो ये सब सीखने का एक हिस्सा है, एक जर्नी है जिसको इस प्रकार से हम सीख सकते हैं और इस प्रकार से अपने जो प्रॉफिट है उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं।